गुजरात ना को अपरेटिव माढखानी चर्चा समगर देश मा थाये छे अने तेनु कारण सहकार क्षेत्र मा गुजरात नी काम गिरी गुजराती लोको बाड़ पंधी जिस कारिक्षेत्र मा जुडायेला होए छे अने तेनू उद्दम उदाहरन साबरकाठाना इडर मा थी सामे आवियू छे केंद्रिय मंत्री पर्शोतम रूपाला आये राजसभा मा तैनी जानकारी आपी इडर मा आठ वर्ष थी नीचे ना बाड़कों नी एक बाड गोपाल बैंक चाले जे आब बैंक पासे 16 करोड नू भंडोड छे जैनी जानकारी केंद्रिय मंत्री ये आपी हती आप आप साल की उमर के बच्चों की एक कॉपरेटीव चल रही है लो बच्छों पर अठारा साल होते ही वो अपने आप इसके सदस्चे मीट जाते है उस कॉपरेटीव का नाम है बाल-गोपाल बैंक अभी आप पो कलपना मैं देखे आया हूं वो इस elder house में इस बच्चों की बात इसलिए मुझे गरवपुर कहनी है सार कि उनके पांस तो आईका स्त्रोथ होता ही नहीं है तो वो पैसे कहां से निकालते हैं तो वहां bank के करमचारी उसके घर में वो गला बचचत bank का छोड़ाते हैं उसके मामा, उसकी माशी, उसके फुफा जो आते हैं और वो जो इनको gift देते हैं वो बचचत bank में डाल देते हैं और हर महिने bank के करमचारी उनके माबाब की उपस्थिती में वो गला खोलते हैं और उसमें से जो राशी मिलती है उसको bank में deposit करते हैं ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ कि कोपरेटिव का कितना बड़ा महत्व होगा सर उसमें से एक बच्चे ने मंच पे आकर कहा कि मैं मेडिकल में जाना चाहता हूँ मगर मैं जब मेडिकल में जाऊंगा तो मेरी फीज के पैसे ये बाल गोपाल बैंक से मुझे मिलने वाले हैं मुझे किसी की जरूरत देए आज इस सदन में मुझे बताना है बाल गोपाल बैंक इडर का टोटल बचत संक्या आज इनके पास सोला करोड रुपिये की बचत है इतनी एक बड़ी अच्छी बात मुझे एक ओपरेटिव के महोल को यहां वर्मा जी ने इस विदेख लाकर कहा तो मैंने कहा का आप से शेर करो आपने अनुमति दी इसलिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद